हेलो फ्रेंड्स, मैं पारुल गोविल स्वागत करती हूं आपका अपने चैनल Govil's Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही झटपट बन जाने वाले कटलेट्स, जो कि बनाने में बहुत ही आसान है और बनकर बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने यूज़ करे हैं बॉयल आलू और एक कप सूजी और थोड़े से बेसिक मसाले। इसके लिए मैंने पैन में लिया है टू स्पून ऑयल और उसके गर्म होने का इंतज़ार किया। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने यूज़ करी है यहाँ पर हाफ टेबल स्पून राई। राई के तड़कने के बाद यहाँ पर मैंने यूज़ किया है हाफ टेबल स्पून जीरा। फ्रेंड्स, जीरा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। फ्रेंड्स, मैंने जिस कप से सूजी का यूज़ किया है उसी कप से मैंने दो कप यहाँ पे पानी यूज़ किया है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पानी हल्का सा उबलने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। उसी के साथ फ्रेंड्स, हम इसमें डालेंगे half tablespoon chilli flakes और हाफ टेबल स्पून नमक। पानी हमारा उबल गया है। अब हम इसमें डालेंगे सूजी। फ्रेंड्स, सूजी को हमें डालते ही चलाना है और सूजी हमें थोड़ी थोड़ी कर कर ही डालनी है। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें। देखिए फ्रेंड्स, सूजी हमारी अच्छी तरीके से फूलनी शुरू हो गई है। ये बहुत जल्दी ही बनके तैयार हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, सूजी हमारी अच्छी तरीके से फूल चुकी है और ये थोड़ी डो फॉर्म में आ गई है। फ्रेंड्स, अब इस स्टेज पर हम डालेंगे अपने बॉईल किए हुए मैश किए हुए आलू और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। साथ में इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद हम इसे मिक्स करते हुए अच्छी तरीके से चलाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप इसमें काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी सूजी अच्छी तरीके से भुन गई है और एक ये डो फॉर्म में आ गई है। अब हम इसे एक बाउल या प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, अब डो को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। अब फ्रेंड्स, हाथों को हल्का सा तेल लगाएंगे और इसके छोटे छोटे से पेड़े काट कर इसे मनचाही शेप दे देंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसे टिक्की के शेप में बनाया है। आप इसे अपने मनपसंद कोई भी शेप दे सकते हैं। इसी तरीके से हम सभी कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। जब तक हमारे कटलेट्स बन रहे हैं, जब तक मैंने एक कढ़ाई में तेल भी गर्म होने रख दिया है। हमारे कटलेट्स बन के तैयार हैं। अब हम इन्हें डीप फ्राई करते हैं। फ्रेंड्स, हमें इन्हें मीडियम गैस पर ही फ्राई करना है।
Friends, cutlets को सेकते हुए हमें एक बात का ध्यान रखना है कि जब हमारे कटलेट्स थोड़े से सिक जाएं हमें इन्हें तभी पलटना है, नहीं तो ये बीच में से टूट जाएंगे और ऑयल के ऑयल इनके अंदर भर जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारे कटलेट अच्छी तरीके से सिक चुके हैं, है ना, बिल्कुल एकदम क्रिस्पी। अब हम इन्हें एक प्लेट में सेपरेट कर लेते हैं। इन्हें सेपरेट करके इसी तरीके से फ्रेंड्स अब हम अपना दूसरा बैच भी सेक कर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, एक बार के बैच के कटलेट सेकने में मुझे चार से पाँच मिनट का समय लगा है। आप इन्हें इसी तरीके से अलटते पलटते अच्छी तरीके से सेकें। उसी ऑयल में मैं थोड़ी सी मिर्च को फ्राई करूंगी, जो कि हमारे कटलेट्स के साथ बहुत ही अच्छी लगेंगी। फ्रेंड्स, आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching.